Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे maths worksheet class 3rd। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि सभी न्यू वीडियोस की अपडेट आपको टाइम पे मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 109 minus fill in the blank given है आपको इज इक्वल टू 100। आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा जिसको हम अगर 109 में से माइनस करें तो आंसर क्या है, 100। तो जब भी आपको ऐसा ऑपरेशन गिवन होता है एडिशन या सब्ट्रैक्शन का, जिसमें आपको आंसर पता होता है और एक नंबर पता होता है, तो दूसरा नंबर निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो भी बड़ा नंबर हो इनमें से उसमें से आपको छोटा नंबर माइनस कर देना है। जैसे यहाँ पे बड़ा नंबर है 109, इसमें से हम 100 को माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 9। ओके, इस तरह से आपको जो भी मिसिंग नंबर है एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए है ये रूल, तो इस तरह से आप मिसिंग नंबर निकाल सकते हैं। तो 109 में से हम 9 को माइनस करेंगे तो आंसर 100 आता है। 230 प्लस मिसिंग नंबर है यहाँ पे इज इक्वल टू 300। तो इनमें से बड़ा नंबर कौन सा है, 300 है। तो 300 में से हम ये नंबर जब माइनस कर देंगे तो हमारा मिसिंग नंबर आ जाएगा। करके देख सकते हैं आप, 300 minus 230 that is equal to 0 minus 0 0, यहाँ पे 0 है तो यहाँ से हम कैरी ले लेंगे। 10 माइनस 3 कितना हो गया, 10 माइनस 3 होता है 7, यहाँ पे कितना बच गया 2, 2 माइनस 2 0। तो हमारा मिसिंग नंबर क्या आया, 70। 230 में जब आप 70 ऐड करेंगे तो आंसर 300 आता है। 150 is equal to missing number plus 90। हमें यहाँ पे मिसिंग नंबर निकालना है तो हम क्या करेंगे, 150 में से 90 को माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, 60। 60 यहाँ पे वो मिसिंग नंबर है जिसको हम 90 में ऐड करें तो 150 आंसर आता है। 99 डिवाइडेड बाई 9, इसमें तो सिंपली आपको डिवाइड करना है। 99 को जब आप 9 से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा, आप डिवाइड करके देखें, आंसर मैं बता देती हूँ 11। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको जो भी ब्लैंक गिवन है वहाँ पे करेक्ट साइन का यूज़ करना है। आपको बताना है कि वहाँ पे प्लस आएगा, माइनस आएगा या फिर मल्टीप्लिकेशन आएगा। फॉर एग्जाम्पल 20, यहाँ पे आपको ब्लैंक गिवन है, 5 इज इक्वल टू 15। तो आप बताएं 20 में हम 5 ऐड करते हैं तब हमारा आंसर 15 आता है, या फिर 20 में से हम 5 को माइनस करते हैं तब हमारा आंसर 15 आएगा, या फिर 20 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे जब हमारा आंसर 15 आएगा। तो आप करके देखें।
ट्वेंटी प्लस फाइव, ये तो ट्वेंटी फाइव हो गया। अब ट्वेंटी माइनस फाइव क्या आया? फिफ्टीन। इसका मतलब यहाँ पे क्या साइन आएगा? सब्ट्रैक्शन का साइन आएगा। सिक्सटीन में अगर हम एट को माइनस करते हैं तो हमारा आंसर आता है एट। सिक्सटीन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर से बड़ा नंबर आएगा। जब सिक्सटीन को एट में हम ऐड करेंगे तब हमारा आंसर आएगा ट्वेंटी फोर। सेवन, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक है, seven is equal to forty nine. Seven को जब हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमारा आंसर आता है forty nine. Fifteen fill in the blank given है, two is equal to thirty, तो यहाँ पे कौन सा साइन आएगा? यहाँ पे आएगा मल्टीप्लिकेशन का, फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो भी आपको fill in the blank given है वहाँ पे आपको कौन कौन से साइन यूज करने हैं? Greater than, less than, equal to. Twenty one plus four, twenty one plus four कितना होता है? Twenty five. Nineteen plus seven, nineteen में सेवन ऐड करेंगे तो कितना आएगा? ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव, इन दोनों को ऐड करने से, इन दोनों को ऐड करने से आ गया ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, आप बताएँ ट्वेंटी फाइव बड़ा नंबर है या ट्वेंटी सिक्स? ट्वेंटी सिक्स बड़ा नंबर है ना, तो जो हमारा साइन है वो कौन सा साइन यूज होगा? ये वाला, twenty five is less than twenty six. Twenty multiply six, twenty को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व। अब फिफ्टीन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, that is equal to one fifty. यहाँ पे इसका आंसर आया है वन फिफ्टी, फिफ्टीन को टेन से मल्टीप्लाई करने के बाद और ट्वेंटी को सिक्स से मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आया है one twenty. So one twenty is less than one fifty. Fifty को डिवाइड करना है फाइव से, सेवेंटी फाइव को डिवाइड करना है फाइव से। जब फिफ्टी को हमने फाइव से डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया टेन, सेवेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया फिफ्टीन। अब टेन बड़ा है या फिफ्टीन बड़ा है? टेन से फिफ्टीन बड़ा है ना, so ten is less than fifteen. Okay, one twenty divided by two, one twenty को डिवाइड करना है टू से, टू सिक्स आर ट्वेल्व और सिक्सटी आंसर आया यहाँ पे हमारा। एटी को टू से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा फोर्टी। अब सिक्सटी बड़ा है या फोर्टी? सिक्सटी बड़ा है ना, तो sixty is greater than forty.
Complete the pattern. Next question में जो भी पैटर्न आपको गिवन है वो कंप्लीट करना है। फोर, फोर के बाद एट, एट के बाद ट्वेल्व। यहाँ पे देखिए सभी नंबर में फोर फोर का डिफरेंस है, तो जो नेक्स्ट नंबर आएगा वो भी फोर के डिफरेंस पे ही आएगा। तो ट्वेल्व के बाद आप फोर नंबर काउंट कीजिए, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, तो यहाँ पे आएगा सिक्सटीन। उसके बाद आप फोर नंबर काउंट करेंगे, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी आएगा। और उसके बाद जब आप फोर नंबर काउंट करेंगे तो यहाँ पे आएगा ट्वेंटी फोर। टेन, थर्टी, फिफ्टी, इस पैटर्न में सभी नंबर में ट्वेंटी ट्वेंटी नंबर्स का गैप है। तो टेन के बाद थर्टी है, थर्टी के बाद फिफ्टी है, फिफ्टी के बाद जब ट्वेंटी नंबर्स का गैप रखेंगे तो क्या आएगा सेवेंटी, सेवेंटी के बाद ट्वेंटी नंबर्स और ऐड करेंगे तो क्या आएगा नाइन्टी। ओके, इलेवन, ट्वेंटी टू, थर्टी थ्री, यहाँ पे इलेवन इलेवन नंबर्स का डिफरेंस है। तो उसके बाद थर्टी थ्री के बाद इलेवन नंबर जब आप काउंट करेंगे तो क्या नंबर होगा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर के बाद इलेवन नंबर काउंट करेंगे तो क्या होगा फिफ्टी फाइव, और उसके बाद इलेवन नंबर काउंट करेंगे तो क्या होगा sixty six. Convert five metre is equal to how many centimetre. देखिए वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं ना, तो फाइव मीटर में कितना होगा, फाइव मीटर में होगा five multiply hundred that is equal to five hundred centimetre. तो यहाँ पे क्या आएगा five hundred centimetre. Two thousand gram is equal to how many kilogram, तो आपको पता है वन किलोग्राम में वन थाउजेंड ग्राम होते हैं। ओके, इसका मतलब टू के जी में कितना होगा टू थाउजेंड ग्राम। तो यहाँ पे क्या आंसर आएगा two. Six kilometre is equal to how many metre, one kilometre में वन थाउजेंड मीटर होता है। ओके, तो सिक्स किलोमीटर में कितना मीटर होगा सिक्स थाउजेंड मीटर होगा। तो यहाँ पे क्या आएगा six thousand metre. Thirty metre is equal to how many centimetre, one metre में हंड्रेड सेंटीमीटर है तो थर्टी मीटर में कितना होगा, थर्टी को मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से तो ये हो जाएगा three thousand centimetre. Next question में आपको एक डिवीजन का सम गिवन है, आपको बताना है कि डिवीजर कौन सा नंबर होता है, डिविडेंड कौन सा नंबर होता है, क्यूशेंट कौन सा नंबर होता है और रिमाइंडर कौन सा नंबर होता है। तो डिवीजर होगा हमारा यहाँ पे थ्री। जिस नंबर से हम डिवाइड करते हैं वो होता है डिवीज़र। डिविडेंड, जिस नंबर को हम डिवाइड करते हैं, यानी कि 89 को हम डिवाइड कर रहे हैं यहाँ पे किससे, थ्री से, तो जिससे डिवाइड करते हैं वो डिवीज़र, और जिसका डिवीज़न होता है, जिसको डिवाइड कर रहे हैं वो क्या है, डिविडेंड। क्यूशेंट, क्यूशेंट क्या होता है, डिवाइड करने के बाद जो हमारा आंसर आता है ना वो होता है क्यूशेंट, और डिवाइड करने के बाद जो हमारा रिमाइंडर, शेष फल बचता है वो रिमाइंडर बोला जाता है। तो यहाँ पे रिमाइंडर क्या है, टू। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगेगी। Thanks for watching.